नमस्कारों, आज हम जो गेम देखने वाल है वो विश्वनातन आनन्द और गैरी कासपरों के बीच हुआ था आज जैसे कि 11 डिसंबर है तो विश्वनातन आनन्द जो विश्यानन के नाम से हम लोग सभी जानते हैं उनका बड़े है और मुझे नहीं लगता कि इंडियन चेस में उनको इतना जल्दी कोई रिप्लेस कर पाएंगा जैसे कि आप देख सकते हैं कि क्रिकेट में अगर हम बात करें तो सजिन दिन करोकर रिप्लेस करने के लिए थोड़े अच्छे प्लेस आगए हमारे पास अभी तक भी उनमें भी हम बोलेंगे हैं कि कॉंप्लेट ली उनको ने हमें रिप्लेस करें है बड़े बर विराठ को लिए और बाकी प्लेस इतने अच्छे कर रहे है लेकिन अगर हम चेस की बात करें तो इतना आसान नहीं होगा हरी क्रिष्णा के लिए या विधित के लिए या और किसी प्लियादी बन के लिए कि विश्यानन्द को रिप्लेस कर पाए इतना जल्दी तो आज हम जो गेम देखने वाल है वो एक बहुत ही बहतरीन गेम हुआ था मेरी राय में हम लोग क्विकली गेम विंडो की तरब जाते हैं और कोशिश करेंगे कि उसको समझें कि कस्परों के अगिन्स जो विन हुई थी उसको देखें इसमें जो स्टार्ट हुआ था वो E4, C5, NF3, D6, D4, CD4, N4, N2F6, Nc3, A6, Nashdorf हमेशा से ही गेरी कस्परों का बहुत इंपोर्टन्ट एक उपनिंग पार्ट था और इसमें F4 खिला यहां पे विशी ने यहां पे और भी बहुत सारे इनिशियल मॉर्डर्स हैं जो खेल सकते हैं E6, mainly इदर E5 खेलते हैं जिसमें की Nf3, Nbd7, A4, B2e7, यहां पे Qc7 भी जा सकते हैं, Bd3, Castle, Castle और यह एक स्टार्टिंग पोजिशन है जो की E5 के बाद आता है बट गेम में E6 खेला, जो की 7 engine variation के नाम से famous है, structure के नाम से famous है उसके बाद Bd3 आया है, White, Knight to Bd7, Castle, Queen B6, यह आप देखें तो अभी जो D4 का Knight है वो पिन है और Almost Bishop E3 forced हो चुका है नहीं तो अगर आप Knight C, Cd2 खेलेंगे तो E5 आ रहा था जिसमें की यह पिन है तो यहाँ पे Queen B2 मारा, यह kind of आप बोल सकते हैं कि Poison Pawn variation जो आता है, उसके जब से ही है, लेकिन यह जो more order है वो उतना correct नहीं है अगर हम बोले तो, Poison Pawn के लिए So, Queen B2 मारा Knight Db5 यह एक interesting continuation था क्यूकि इसके बाद एक बात clear थे कि White वो कोशिश कर रहा है कि Queen Trap के लिए ट्राइ करो इसमें और definitely King Center में यहाँ पे, आपका King Safe है, यहाँ पे Queen को problems हो सकते हैं और Knight C7 एक major threat है तो यहाँ पे, इसके अलावा actually Queen B4 जा सकते थे, Queen B4 में Knight C7 check, King to E7, Knight A8 यह एक variation हो सकता था लेकिन और इसमें और भी बहुत कुछ analysis है दिया हुए actually, लेकिन Knight B5 को Rook A5 खिला, लाकने रूख B1, definitely आप Queen A2 नहीं जा सकते हो क्योंकि उसमें Knight C3, Queen A3 और Rook B3 आ रहे हैं और Queen Trap हो जाएंगा जिसमें कि इतना कुछ मिलने रहे है So after Rook B1, Rook into B5 is forced, Rook into B2 मारा, Rook B2 and Queen A1 यहां पर यह एक बहुत ही interesting हो थी क्योंकि अगर आप बात करें इस Rook की तो इसको जादा squares है नहीं, दो ही square है, C3 यहां पर B4 जा सकते हैं जिसमें कि आप देख सकते हैं, Rook B4 को Queen C3 आ रहे है तो Rook B6 actually देखा जाए Queen A1 के बाद तो only move है, Rook B6 इसमें कि Bishop into B6, Knight into B6, Queen C3 यहां पर अगर आप material की बात करेंगे तो 3 pieces हैं, 3 minor pieces है Queen के लिए White के पास, sorry Black के पास लेकिन after Bishop E7, अगर यह King safe हो जाता है एक बार, तो फिर शायद ही मैं बोलोगा कि यह position Black के लिए comfortable रहेंगी क्योंकि normally जब भी आप Queen के against खेलते हैं, आपका King at least safe होना चाहिए तो यहां पर Bishop E7 की जगए King D8 एक अच्छा try था Black के लिए King D8 जिसमें Queen A5, Knight to D7, Rook B1 और D5 खेल सकते हैं, जहां पर आप Rook into B6 नहीं मार सकते हो definitely because Bishop C5 check में मैं वापस से मार दूँआ, Rook B6 को Bishop C5 check check और B6 वापस आ रहे हैं otherwise B6 आप remove करेंगे तो C8 मर रहा है, यहां पर Queen cut G7 मर रहा है और यह position actually ऐसी है जहां पर जो मैंने पहले point बोला था कि when you are playing against Queen, अपका King जो है वो थोड़ा safe होना चाहिए लेकिन इस बार Queen into G7 के बाद बहु बात रहेंगी नहीं और Bishop F6 के लिए यहां पर Black नहीं Queen H6, King E7, King E7 की जगह भी और options से जिसे कि आप Rook G8 जा सकते हैं यह एक natural way लगता है यह जब भी G5 open होती है तो आपके पास यह simple तरीका होता है Rook को open करने का King E7 के ला, Rook G8 की जगह Black ने, Bishop B5, Bishop B5 जो है यहां पर threat यह कि आप कुछ conditions में A4, A5 भी जा सकते हैं और जाये तो Bishop into D7 मारके उसको force करा सकते है टाकि pieces और exchange होते हैंगे तो chances बनेगे और एक बार अगर इस file में कुछ pressure बन जाता है A4, A5 के बाद 2 भी ब्लैक को problems आएंगे, so Bishop B5 लेकिन Bishop B5 उस analysis में देखा था बहुत सारे लोग ने उस वक्त की जो भी बाद में analysis में ने देखे था इस game के, KG7 के बाद actually अगर अच्छी बात करें अच्छा कोई move है तो वह G4 है जिसमें next move G5 force आ रहा है, Rook G8 G5, maybe Bishop G7 और उसके बाद आप Queen H4 जा सकते हैं, Queen into H7 शायद नहीं मार सकते हैं, उसमें definitely Bishop D4 check, King F1 और Rook H8 आ रहा है, जिसमें problems हो सकते हैं इस Queen को लेकिन गेम में Bishop B5 खेला, जबकि G4 एक बहुत अच्छा move अविलेबल था हुआ, Rook G8, Rook D1, Rook G8 की जगह वहां पे actually E5 भी आ रहा था, बट गेम में Rook G8 खेला होने, E5 now, F5, N2 C5, E4 पे threat है, यहां पर भी कुछ अच्छे moves अविलेबल थे, जैसे की N2 C5 की जगह Rook D8 आ सकते हैं, Rook D8 में, अगर आप अभी G4 आते हैं, तो Nc5 और फिर G5 को N2 E4 आ रहा है, विकाज इसमें, अप लिस्ट अभी भी एक चांस है की G-Cut F6 को N2 F6 मार के, फोल्ड करने के लिए खेला जाए यह position, लेकिन Nc5 खेला जिसमें, अभी आप थोड़ा आप चाहें, तो pause क करके भी आप थोड़ा देख सकते हैं कि इस position में actually क्या हो रहा है, क्योंकि normally मैं recommend करूँगा कि जब भी आप कोई newcomer या intermediate कोई देख रहा है यह video, आप board पर set करके भी देख सकते हैं, ताकि कुछ positions जो अच्छा आते हैं, उनको आप puzzle के जैसा लें और try करें कि उनमें क्या white ने कुछ sacrifices दी हैं ताकि position हमेशा unclear है और एक बर king जब expose हो गया है, तो उसको कैसे और ज़्यादा problems create कर सकते हैं, तो quickly game की तरफ जाते हैं, इस game में आगे आनन ने rook into d6 मारा, definitely आप king into d6 नहीं मार सकते हैं, because queen f6 और अगर आप king c7 जाते हैं, to queen f7 check के बाद g8 पे problems हैं, so definitely यह winning था, rook d6 को bg5 खिला, queen into h7, अभी आप d6 नहीं मार सकते हैं, g8 को problem है, knight into e4, rook at b6, अब definitely इतना structure, इतना position आने के बाद कहें कि, अभी भी position unclear है, और एक ही साब से देखा जातो white को better है, लेकिन अभी जो problems हैं, वो यह कि g8 hanging है, h4, e4 भी hanging है, क्योंकि अगर आप bishop e3 check देते इसमें, तो definitely उसके बाद, king f1, और अगर आप bishop into b6 मारता है, तो g8 मार रहा है, लेकिन अगर आप rook d8 मारेंगे, तो भी queen h4 check में e4 मार रहा है, so, बहुत सारे unsupported pieces पड़े हैं, यहाँ पर black actually, but rook d8 खेला है, यहाँ पर rook into b6 के बाद, और यहाँ पर bd3 आया, definitely bishop e3 check, king f1, bishop into b6 को, अगर हम देखें, यहाँ पर, king f1, bishop cut b6, bishop into e4, और rook d4 आया, यहाँ पर black, जिसमें कि आप देख सेकते हैं, कि फिर से, एक बहुत ही अच्छा trick लगए आनल ने, कि, ठीक है, आपको पता है कि, threat है इधर, मर रहा है, पर उसको defense देने की ज़रूद दे, उसको support देने की ज़रूद नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत अच्छा trick था, c3, क्योंकि अभी आप, अगर rook into e4 मारेंगे, तो f6 check आ रहा है, और यहीं पर 29th move पे, कस्परों ने resign कर दिया, यह 1991 में हुआ था, कस्परों के साथ, जब आनल 2-7 में भी नहीं था, 2-6-5-0, but यह वो दौर था, जब आनल 2-7 लेवल पे बहुत अच्छे results ला रहा था, तो definitely और भी कुछ games हुए, मैंने बहुत सारे लोगों के articles जखे अलग-अलग आनन के अच्छे games के बारे में, मुझे लगता है, यह game भी पैद आड होना चाहिए, कस्परों के साथ, क्योंकि उस वक्त कस्परों एक ब सिसिलियन का एक नया game देखने में और एक मज़ा आती है, और कस्परों के सिसिलियन में आ रहाना और एक बड़ी बात थी, सो, देखेंगे बहुत जल्दी और games, और कोशिश करेंगे कि हम और games देखें, विश्यानन के, क्योंकि जितने आप पुराने games देखेंगे, मैंने ये actually great games की series में बहुत और भी games बनाये, तो कोशिश करेंगे कि जितना भी हम game देख पाए, बड़े players के, उनमें कुछ सीखने मिले, और मिलते हैं बहुत जल्दी, आपके पास अगर कोई game है, या आपको लगता है कि वो game भी analysis किया जाए, तो definitely आप मुझे message कर सकते हैं, या फिर आप मुझे comment box में type करिए, जो भी आपको चाहिए, मैं कोशिश करूँगा, मिलते हैं बहुत जल्दी, bye, thank you.